मुंबई के डबबा वाले पिछले 130 साल से मुंबई के रफतार से कदम ताल करते आए हैं ओन टाइम लंच बॉक्स की डिलिवरी के लिए डबबा वालों की दाद दी जाती है लेकिन कोरोना काल में इनको दो वक्त की रोटी की दिक्कत हो गई है इसलिए अब डबबा वाले डिलिवरी सर्विस में उतर रहे हैं डबबा सर्विस में सालों से काम करने वाले कभी वाच्च में को लंच बॉक्स पहुंचाते थे लेकिन वक्त की मार पड़ी तो अब वाच्च में भी बन रहे हैं पूरी दुनिया में कोरोना वारिस ने पटने के लिए वैक्सीन लाने के कवाय जारी है इस बीच देश में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार जो सामने आ रहे हैं उनको लेकर सफास्ते मंतुराले के ने आखले जो जारी किये हैं उसके मताबिक पिछले 24 घंटे में दिल्ली में 2207 कोरोना के नए मरीज मिले हैं जबकि ठीक होने वालों की संक्या 3818 है यानि कोरोना संक्रमित से ठीक होने वालों की संक्या डेड़ गुना से जादा है ऐसे में कोरोना का प्रकोब जेल रहे दिली आने वाले कुछ समय में जल्द ही कोरोना से जंग जीतने की देहलीज पर खड़ा हो जाए कोरोना वाइरस का वैक्सीन का ट्रायल करने वाले हरियाना के ग्रेमंतरी अनिल विज्ज के कोरोना संक्रमित हो जाने पर कॉंग्रेस नेता दिखविजे सिंग ने इस परिक्षन और उनके वॉलिंटियर बनने पर सवाल उठाए दिखविजे सिंग ने कहा कि हरियाना के ग्रेमत्री अनिल विज ने शोहरत पाने के लिए वैक्सीन दिया उन्होंने परिक्षण के प्रोसेस पर भी सवाल उठा है उन्होंने कहा कि ये नया रोग है इंसानों से पहले जानवरों पर ट्रायल होता है, यहां सीधा इंसानों पर हो रहा है कोविड वैक्सिनेशन को लेकर बिहार सरकार गंबीर है, हर एक व्यक्ति का कैसे सुरक्षित और कोल्ड चेन मेंटेन करते हुए टीका करन किया जा, इस पर काम किया जा रहा है, स्वास्ति विभाग ने ग्राम पंचाथ स्तर पर वैक्सिनेशन की त्यारी करने का दिर्देश दिया है, डीम को बड़ी जिम्यदारी दी गई है, इसी क्रम में जिले से लेकर ब्लॉक स्तर पर टास्क फोर्स बनाई जा रही है राजस्तान की गैलोट सरकार ने किसान आंदुलन के बीच किसानों को बड़ी राहत देते हुए डाक जोन में कुवां और ट्यूब विल खोदने पर लगी रोग को हटाने का फैसला किया है, अब प्रदेश भर में किसान और आम लोग सहीद पांच कैटिगरी में ट्यूब कोरोना वारेस ने एक बार फिर फिल्म इंडस्ट्री में अपनी रफ़तार तेज कर दी है, ये जानलिवा वारेस 23 से फिल्म इसे तानों के बीच फैल रहा है, बीते दिनों एक्ट्रेस नीतु कपूर और अक्टर बनू धवन इसकी चपेट में आ गए, अब खबर ये है कि एक्ट्रेस प्रिती से नन भी इसका शिकार हो गई है, एक रिपोर्ट के मताबिक तीशने नन चंडीगर में फिल्म की शूटिंग कर रही थी, जिसके चलते वो कोरोना पॉसिटिव हो गए, बॉलिवुड स्टार्स कब कहां भिड़ जाएं, इसका अंदाजा किसी को नहीं होता, इन दिनों ट्विटर पर अनल कपूर और अनुराक कशब की तक्रार देखने को मिल रही है, अनल कपूर और अनुराक कशब ने एक दूसरे पर निजीहमले की है, इस प्रॉसेस में उन फिल्मेकर्स ने तो फायदा उठा लिया जिनकी फिल्मों का बजट 10 से 50 करोड रुपे के अंदर रहा लेकिन लक्षमी जैसे बड़े बजट की फिल्म के दिर्माताओं को अपनी लागत निकाल कर ही संतुष्ट होना पड़ा रुचा चड़ा की आने वाले फिल्म शकीला का नया पोस्टर रिलीस कर दिया गया है आपको बता दे कि ये फिल्म का दूसरा पोस्टर है इससे पहले भी फिल्म शकीला का पोस्टर रिलीस किया गया था जिसमें खुद रुचा चड़ा नज़र आई थी वही हाल ही में रिली बिग बॉस के घर में एक एक करके सभी चैलेंजिस के एंट्री हो रही है राके सावन के एंट्री होना बाकी है राहूल माजन की अभी तक आखरी एंट्री हुई है शो में राहूल माजन को एक दिन का राजा बनाया गया अर्शी खान ने राहूल का सपागत हरी मिड्स से किय इस दोरान सभी घरवालों ने राहुद से खूब मसे लिए औस्ट्रेलिया ने तीन T20 की सीरीज का आखरी मुकाबला 12 रन से जीत लिया सिड्नी में औस्ट्रेलिया ने टॉस हार कर पहले बल्ले बाजी करते हुए टीम इंडिया को 187 रन का टागेट दिया इसके जवाब में भारतिय टीम 7 विकट गमा कर 144 रन नी बना सकी भारत को मैच में ग्लेन मैक्सविल को टीम जीवन दान देना भारी पड़िया मैक्सविल ने 54 रन की पारी खेली भारत की तरफ से कप्तान कोहली ने 85 रन बनाए लेकिन कोई और बल्ले बास्टिक न पाया टीम इंडिया ने भले ही ये मैच गमा दिया लेकिन सीरीज पर उसने 2-1 से कबजा कर लिया है ये भारतिय टीम ने लगातार पांचवी T20 सीरीज जीती है मैच के दौरान डिसिजन रिव्यू सिस्टम यानि DRS को लेकर विबाद हो गया आस्ट्रेलिया की पारी में 11 ओवर में भारतिय कप्तान विराट कोहली के रिव्यू को TV अमपायर ने हमाने करार दे दिया अमपायर के मताबिक कोहली ने स्टेडियम में लगी स्क्रीन पर रिपले देखने के बाद रिव्यू का फैसला लिया इसलिए TV अमपायर ने कोहली का रिव्यू खारश कर दिया हाला कि रिपले में साफ था कि अमपायर का फैसला घलत था और मैथ्यू वेड निश्यत तोर पर आउट अगले साल टोक्यो ओलम्पिक के दौरान एथलीट्स को इवेंट खत्म होने के बाद गेम विलेज को खाली करना पड़ेगा वे इवेंट शुरू होने से पांच दिन पहले ही टोक्यो आ सकेंगे उद्गाटन के मौके पर भी सबी खिलाडियों को परेड में भाग नहीं लेना पड़ेगा उनको नहीं ले सकेंगे बलकि शुरुवाती हफते में आईजित होने वाले इवेंट के एथलीट्स को ही इसमें भाग लिने की अजाज़त होगी इंटरनाशनल ओलम्पिक संग ने इस तरह के नियम कोरोना प्रोटोकॉल के तहद बनाए हैं आईयोसी के मताबिक खिलाडियों को इवेंट खत्म होने के 48 गंटे के अंदर वापश जाना होगा इंटरनाशनल ओलम्पिक कमिटी ने चार नए खिलों को ओलम्पिक स्टेटस दे दिया है 24 में परिस में होने वाले उलम्पिक हिलों के लिए ब्रेक डांसिंग, स्केट बोर्डिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग और सर्फिंग को शामिल किया है कोरोना वारस की महामारी के बी सचिन तंदुका छुटिया मनाते हुए एडवेंचर करते वे नजर आए सचिन तंदुका ने समुद्धिर में पैरसेलिंग की, सचिन ने पैरसेलिंग के वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर भी किया प्रेजिडेंट एलेट जो बाइडन ने पूर्व आमी जर्नल लॉइड आस्टिन को नया डिफिन सेकेटरी नियूट किया है अश्वे जनल होंगे जो पैंटागन का जिम्मा समझाने के